नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel mister 360 Gupta पर। आज की वीडियो में दोस्तों जो मैच मैं कवर करूंगा वो है दोस्तों E C S T ten KPL का सत्रहवां मुकाबला, जो यहां पर खेला जाएगा team V V V versus team K M के बीच में। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि इन दोनों टीम्स में आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन से रहेंगे, कौन से प्लेयर्स आपको हेड टू हेड में लेने चाहिए अपनी टीम में और किस प्लेयर को आपको अपनी ग्रैंड लीग की टीम में रखना चाहिए। तो ये सारी जानकारियाँ जो भी मैच से रिलेटेड हैं वो मैं आपको वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ, तो इसीलिए वीडियो को कंप्लीट वॉच करिएगा और अंत तक ज़रूर देखना अगर आप लोग इस मैच में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो, और अगर विन करना चाहते हैं तो वीडियो को कंप्लीट ज़रूर वॉच करिएगा। बाकी दोस्तों जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी आफ्टर लाइनअप या टॉस के बाद, तो वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी बिल्कुल फ्री में, तो इसीलिए हमारे टेलीग्राम चैनल को जाके ज़रूर ज्वाइन कर लेना। अभी के समय हमारे टेलीग्राम चैनल पे पैंतालीस सौ से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। तो आप लोग भी अगर हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो आपको जो लिंक है वो कमेंट में मिल जाएगी। आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में चले जाइए, जो सबसे पहले नंबर पे कमेंट हो, जो सबसे टॉप पर कमेंट हो, जो कमेंट पिन किया गया हो वो मेरे चैनल का लिंक होगा, जिस पर क्लिक करके सीधा आप लोग हमारे चैनल पर पहुंच जाएंगे और बाकी मेंबर्स की तरह फ्री टीम का प्रॉफिट उठा पाएंगे। अगर लिंक वर्क ना करे तो कमेंट में आपको चैनल का नेम भी मिल जाएगा, जिसको सर्च कर कर भी आप लोग हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। बाकी अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, पास में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लेना, ताकि आप सभी को आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री, तो ज़रूर दोस्तों ये काम कर लेना। तो बात करें दोस्तों सबसे पहले टीम ट्रिपल वी की, तो ये टूर्नामेंट की स्ट्रॉन्ग टीम है और आज के दिन का ये अपना पहला मुकाबला जीत के आ रही है, जबकि यहाँ पे जो टीम के एम है वो इसके अगेंस्ट थोड़ी सी वीक टीम रहेगी और साथ में ये आज के दिन का अपना पहला मुकाबला खेलेगी। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से आपके सामने तीन ऑप्शन है, एस भट्ट, आर अहमद, अल्फोनस। तो इन तीनों में से ही किसी एक को आपको पिक करना है। आर अहमद की मैं बात करूं, बैटिंग ऑर्डर काफ़ी ज़्यादा नीचे है, आर अल्फोनस का भी बैटिंग ऑर्डर नीचे है, तो यहाँ पर श्रेयर भट्ट जो है इनका बैटिंग ऑर्डर टॉप ऑर्डर पर आता है, साथ में ये बॉलिंग भी करवा लेते हैं, लेकिन अभी तक टूर्नामेंट में इन्होंने बॉलिंग तो नहीं कराई, पर प्लेयर काफ़ी कमाल का है। कल एक मैच में काफ़ी अच्छी इनिंग ये खेल कर आ रहे हैं, ओपनिंग किए थे, देख सकते हैं इन्होंने काफ़ी अच्छी इनिंग खेली थी नब्बे रनों की। तो आज भी इनकी टीम को इनसे उम्मीद होगी कि ये अच्छी इनिंग खेलें, तो इसी कारण से आपको विकेट कीपिंग सेक्शन से एस भट्ट को अपनी टीम में पिक करके चलना है। बैटिंग सेक्शन में दोस्तों हम यहाँ पे जावेद अकरम को पिक करेंगे। प्लेयर काफ़ी अच्छा है, लेकिन लास्ट मैच में फ्लॉप हुआ था, लेकिन प्लेयर काफ़ी अच्छा पिक करके चलिए। उसके अलावा वरुण चतुर्वेदी को पिक करेंगे, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, काफ़ी अच्छी इनिंग खेलता है ये अपनी टीम के लिए नंबर तीन से चार पर आके। बाकी यहाँ पर आप ट्राई करना चाहें तो खरारिया को कर सकते हैं अगर प्ले करते हैं तो, क्योंकि ये भी बैटिंग और बॉलिंग कराना करना पसंद करते हैं। उसके अलावा यहाँ पर टी शर्मा की भी, जो कि आपके लिए अच्छा प्लेयर रहेगा, आपके लिए बैटिंग बॉलिंग करेगा। ए वीर बिग को भी आप ट्राई कर सकते हैं, लेकिन ये कल फ्लॉप हो गए थे, जीरो रन पे आउट हो गए थे, इसी कारण से मैं इनको पिक नहीं कर रहे हैं वाला। उसके अलावा आपके सामने सत्तर की भी पिक है। तो इन सभी पिक्स में जो मुझे अभी जो बेस्ट पिक लग रही है वो यहाँ पे टी शर्मा की लग रही है, जो आपको बैटिंग और बॉलिंग प्रोवाइड करा सकते हो। देख सकते हैं लास्ट मैच में भी ये विकेट निकाल कर आ रहे हैं, तो इसी कारण से यहाँ पर मैं इनको पिक करने वाला हूँ और कोई रीज़न नहीं है मेरा।
इनको पिक करने का ओनली इनका बॉलिंग जो है वो मुझे मतलब ट्राई करने को कह रहा है कि इनको मैं ट्राई कर लेता हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन में आपके सामने है बी अजीज़ महमूद, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, पिक करके चलिए। के अहमद इंपॉर्टेंट प्लेयर है, पिक करके चलिए। यू मलिक ये भी प्लेयर काफ़ी अच्छा है, पॉइंट आप देख सकते हैं इस बंदे के सात सौ इकहत्तर पॉइंट है टूर्नामेंट में। अगर मैं बात करूँ इसकी परफॉर्मेंस की तो हर एक मैच में ड्रीम टीम में बंदा आया है। लास्ट मैच में दो विकेट निकाले, पचास रन बनाए हैं इसने, तो मैं इनको पिक करूँगा। उसके अलावा आप लोग बी सलीम को ट्राई करना चाहिए कर सकते हैं। उसके अलावा मैं यहाँ पर हम आबिद गजनबी को ट्राई करूँगा जो कि अपनी टीम के लिए डेथ ओवर में बॉलिंग कराते हुए नजर आ सकते हैं। तो टोटल यहाँ पर जो मेन फोर ऑलराउंडर्स थे मैंने उनको अपनी टीम में पिक कर लिया है। बॉलिंग की अगर मैं बात करूँ तो आपको यहाँ पर सबसे पहले एम हैंस को रखना, लेकिन पिछला मुकाबला ये नहीं खेले थे तो हो सकता है कि इस मुकाबले में भी ना खेलें, तो इसी कारण से मैं इनको ड्रॉप कर रहा हूँ। भाटी भी पिछला मुकाबला नहीं खेले थे तो उनको भी मैं ड्रॉप करूँगा। यहाँ पर आपको ये फाइल को ले लेना है जो कि काफ़ी अच्छे गेंदबाज हैं के एम के। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर हम पी चुरम बीरा को ट्राई करेंगे, ये भी काफ़ी अच्छा बॉलर है, डेथ ओवर बॉलर है, तो मैं इसको ट्राई करूँगा। और जो मेरी लास्ट पिक यहाँ पर होगी वो यहाँ पर आर बिलाल सिद्दीकी की रहेगी। बाकी अगर आप एम हानस को अगर खेलते हैं तो ज़रूर हम लोग इनको पिक कर लेंगे, लेकिन अभी के लिए मैं पिक नहीं करूँगा। उसके अलावा यहाँ पर दोस्तों के नाना भी काफ़ी अच्छे पिक हैं, लेकिन रीज़न है कि किसी मैच में इनको विकेट्स मिलते हैं तो किसी मैच में नहीं मिलते हैं। अगर आप इनको पिक करना चाहते हैं तो आप किसी एक ऑलराउंडर को ड्रॉप कर सकते हैं, लेकिन के नाना की परफॉर्मेंस ऐसी नहीं है जो हम इनमें से किसी भी एक ऑलराउंडर को ड्रॉप कर पाएँ। तो दोस्तों बाकी मेरी टीम जो है वो यहाँ पर रेडी हो चुकी है। अगर यहाँ पर हम हैंस खेलेंगे तो मैं यार बिलाल की जगह पर इनको पिक कर लूँगा। अभी के लिए यहाँ पर बिलाल को मैं पिक करने वाला हूँ। कॉम्बिनेशन की मैं बात करूँ तो मैंने पाँच प्लेयर्स लिए हैं ट्रिपल वी की ओर से और छः प्लेयर मैंने के एम की ओर से लिए हैं। कॉम्बिनेशन की बात की जाए तो मैंने one wicket keeper, three batsman, four allrounders, three bowlers का कॉम्बो तैयार किया है। टीम प्रीव्यू देखा जाए तो आप देख सकते हैं ये हमारा टीम प्रीव्यू रहने वाला है। विकेट कीपिंग सेक्शन से एस भट्ट को लिया जो कि विकेट कीपिंग कर सकते हैं, बॉलिंग भी कर सकते हैं और टॉप ऑर्डर पर बैटिंग करेंगे। बैटिंग सेक्शन से चतुर्वेदी को लिया है, जावेद अकरम को लिया, टी शर्मा को लिया जो कि बॉलिंग कराएंगे। ऑलराउंडर सेक्शन से भी अजीज़ महमूद को लिया जो कि बैटिंग बॉलिंग दोनों कराएंगे। के अहमदी को लिया, बैटिंग बॉलिंग दोनों कराएगा। यू मलिक को लिया, बैटिंग बॉलिंग दोनों कराएगा और हामिद गजनबी को पिक किया है। बाकी बात की जाए बॉलिंग सेक्शन की तो आर बिलाल सिद्दीकी को लिया जो कि दो ओवर की कन्फर्म बॉलिंग कराएंगे। ए फाइल दो ओवर की कन्फर्म बॉलिंग कराएंगे और डेथ ओवर में भी आ सकते हैं। और यहाँ पर मैंने पी चरुम बीरा को रखा जो कि बॉलिंग के साथ साथ काफ़ी अच्छे फील्डर भी हैं। तो ये पूरा गेम दोस्तों कैप्टन एंड वाइस कैप्टन पे डिपेंड है। अगर टीम के वाइस टीम के अनुसार देखा जाए तो ट्रिपल we strong team है, तो हो सकता है कि यू मलिक को इस मैच में विकेट ना मिले, लेकिन पर प्लेयर काफ़ी अच्छा है और टी टेन में आपको स्टैट्स के ऊपर नहीं लक के ऊपर बिलीव करना होता है और आपको थोड़ा सेफ जाना चाहिए। तो इसलिए मैं कैप्टन यू मलिक को ना देता हूँ, वाइस कैप्टन भी अजीज़ को रख लूँगा। बाकी टॉस के बाद जो भी टीम पहले बैटिंग बॉलिंग करेगी उस हिसाब से मैं अपने कैप्टन एंड वाइस कैप्टन में बदलाव करूँगा। आप लोग अभी के लिए हमारी इस टीम को सेव कर लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और जहाँ पर भी आप लोग प्ले करें वहाँ पर जाकर आप लोग हमारी इस टीम को यूज़ कर सकते हो। तो इसी सेम टीम के साथ आप लोग हेड टू हेड कॉन्टेस्ट ज्वाइन करिए और इसी सेम टीम के साथ आप लोग ग्रांड लीग के कॉन्टेस्ट भी ज्वाइन करिए। ग्रांड लीग में आपको क्या करना है कि अहमदी को कैप्टनसी या वाइस कैप्टनसी ट्राई करनी है, एस भट्ट को कैप्टनसी या वाइस कैप्टनसी ट्राई करनी है और यहाँ पर पी इनको करनी है। इन तीन प्लेयर्स को आपको ग्रांड लीग में कैप्टनसी या वाइस कैप्टनसी ट्राई करनी है। बाकी लाइनअप या टॉस के बाद जो भी मेरी फाइनल टीम होगी वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, जहाँ पर करेंटली पैंतालीस सौ से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं और रोजाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं।
तो आप लोग भी अगर हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हैं, बाकी मेंबर्स की इतना फ्री टीम का प्रॉफिट उठाना चाहते हैं, तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक कमेंट में मिल जाएगा। आप सब कमेंट सेक्शन में चले जाना, जो सबसे पहले नंबर पे कमेंट हो, जो सबसे टॉप पर कमेंट हो, जो कमेंट पिन किया गया हो, वो मेरे चैनल का लिंक होगा, जिस पर क्लिक करके सीधा आप लोग हमारे चैनल पर पहुंच जाओगे और बाकी मेंबर्स की तरह फ्री टीम का प्रॉफिट उठा पाओगे। अगर लिंक वर्क ना करे तो कमेंट में आपको चैनल का नेम भी मिल जाएगा, जिसको सर्च कर कर भी आप लोग हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लेना, क्योंकि आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पास में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आप सभी को आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री, तो ज़रूर दोस्तों ये काम कर लेना है। तो मिलेंगे दोस्तों आप सभी से जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जितने भी मैचेस आप लोग प्ले करें ऑलवेज विन करें हमारे टीम मैनेजमेंट से, हमारे टीम कॉम्बिनेशन से। तो मिलेंगे दोस्तों आप सभी लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।